आपके अपने YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं West Bengal Council of Higher Secondary Education के नए नोटिफिकेशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, West Bengal Council of Higher Secondary Education board की तरफ से एक नया नोटिफिकेशन आ गया है। और दोस्तों, बोर्ड के नए नोटिफिकेशन के मुताबिक West Bengal higher secondary level में जो है दो नया एडिशनल सब्जेक्ट को ऐड किया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, आपको पता है पहले से ही वेस्ट बंगाल बोर्ड के हायर सेकेंडरी लेवल में जो है बहुत सारा एडिशनल सब्जेक्ट था और दोस्तों दो और नए एडिशनल सब्जेक्ट को जो है वो हायर सेकेंडरी लेवल में ऐड किया जा रहा है। तो दोस्तों वो दो नया सब्जेक्ट जो है वो है डेटा साइंस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। जी हाँ दोस्तों, ये दो नया सब्जेक्ट को जो है एडिशनल सब्जेक्ट के तौर पे वेस्ट बंगाल बोर्ड ने तमाम स्कूल में जो है ऐड कर दिया गया है। अगर इस साल जो बच्चे क्लास 11 और क्लास 12 में पढ़ रहे हैं तो दोस्तों वो दोनों सब्जेक्ट में से कोई भी सब्जेक्ट को अपना एडिशनल सब्जेक्ट बना सकते हैं क्लास 11 और क्लास 12 के तमाम स्टूडेंट। लेकिन दोस्तों इसके लिए आ, कुछ कंडीशन रखा गया है। जी हाँ दोस्तों, ये डेटा साइंस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ये सब्जेक्ट जो है अगर आपको एडिशनल सब्जेक्ट के तौर पे चाहिए तो सबसे पहले जो है वो आपका स्कूल में परमानेंट टीचर होना चाहिए कंप्यूटर साइंस का। जी हाँ दोस्तों, जिस स्कूल में कंप्यूटर साइंस का परमानेंट टीचर रहेगा उन्हीं स्कूल में जो है ये सब्जेक्ट अलाउ किया जाएगा, यानी ये सब्जेक्ट पढ़ाया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों गवर्नमेंट की तरफ से ये भी लागू कर दिया गया है कि जो बीएससी या बीई या बीटेक या पोस्ट ग्रेजुएट होंगे कंप्यूटर साइंस में या फिर आईटी में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, तो दोस्तों वो तमाम लोग जो है वो तमाम परमानेंट टीचर जो है वो डेटा साइंस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी को पढ़ा सकते हैं। अदरवाइज़ जो टीचर फिजिक्स, केमिस्ट्री या मैथमेटिक्स में ग्रेजुएशन है और परमानेंट टीचर है उनको फिर गवर्नमेंट की तरफ से एक ट्रेनिंग दिया जाएगा, तो वो वो ये ट्रेनिंग कराने के बाद जो है वो डेटा साइंस और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी को पढ़ा सकते हैं। लेकिन अभी जो गवर्नमेंट की तरफ से लागू किया गया है वो जिस स्कूल में कंप्यूटर साइंस का टीचर रहेगा वही जो है वो ये दो सब्जेक्ट को पढ़ाएंगे। इसके अलावा बीएससी, बीई या बीटेक या पोस्ट ग्रेजुएट किए हुए हैं कंप्यूटर साइंस में तो वो लोग भी जो है ये सब्जेक्ट्स को पढ़ा सकते हैं। लेकिन आपको पहले ही बता दिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स वाला लोग जो है वो एक ट्रेनिंग लेने के बाद ही जो है वो ये सब्जेक्ट को पढ़ा सकते हैं। और आपको ये भी बता दें कि ये एडिशनल सब्जेक्ट जो है वो साइंस स्ट्रीम में है, यानी आर्ट्स वालों के लिए और कॉमर्स वालों के लिए नहीं है। जो साइंस लेकर पढ़ ले वही ये एडिशनल सब्जेक्ट को ले सकते हैं।
इसके अलावा दोस्तों आपको डेट भी दे दिया गया है कि अगर आपको ये एडिशनल सब्जेक्ट अपना इसमें चाहिए तो आपको दो मई से तीस जून का बीच में, जी हाँ दोस्तों, दो मई से तीस तीस जून के बीच में जो है आपको अपना अगर ये दो सब्जेक्ट जो है एडिशनल सब्जेक्ट के तौर पे चाहिए तो आपको स्कूल में या फिर बोर्ड में एप्लीकेशन दे देना है ताकि आपका ये सब्जेक्ट एडिशनल सब्जेक्ट बन जाए। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो आगे भी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों बेल आइकन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि फ्यूचर में जब भी कोई नया वीडियो आएगा तो दोस्तों उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों अगर आप फेसबुक या इंस्टाग्राम कहीं पे भी हैं तो दोस्तों आप मुझे वहां पे भी फॉलो कर सकते हैं, मेरा आईडी डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आपके स्क्रीन में नज़र आता भी होगा, क्योंकि दोस्तों वीडियो से रिलेटेड जो भी अपडेट रहता है वो मैं फेसबुक और इंस्टाग्राम दोनों जगह देता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।